जय गुरुदेव। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुदेवो महेश्वरः, गुरुः साक्षात परम ब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः। vishwakarma prakash ग्रंथ का अध्ययन चल रहा है। पांचवें अध्याय के 21 श्लोक हो चुके हैं। आज 21 से आगे श्लोकों को देखने का प्रयास करेंगे। 81 पद vastu और 64 पद vastu, इसका वर्णन चल रहा है। हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल लाइंस, जिसको नाड़ी शिरा कहते हैं, उसके नाम देख रहे हैं। 64 पद vastu, जिसमें 9 रेखाएं खड़ी और 9 रेखाएं आड़ी हैं, उसमें उनके नाम है श्रिया, यशोवती, कांता, सुप्रिया, परा, शिवा, सुशोभा, सघना, सधना और इमा। उत्तर से दक्षिण की जो लाइंस हैं उसके नाम हैं धान्या, धरा, विशाला, स्थिर रूपा, गदा, निशा, विभवा, प्रभवा और सौम्या। उसके आगे मर्म का वर्णन है श्लोक क्रमांक 24 से। तो मर्म के लिए श्लोक क्रमांक 24 में बताया कि पद का जो आठवां भाग है वो मर्म कहलाता है, मर्म का डायमेंशन है। अन्य ग्रंथों में और इस vishwakarma prakash में भी जब हम देखेंगे कि जो हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल लाइंस हैं, ये जो vastu पद vinyasa है, अपन यहाँ पर देखने के लिए अभी 81 पद का देख रहे हैं, 64 पद का भी पद vinyasa होता है। तो कहा जितने हस्त का पद है उतने अंगुल का वंश होता है। अभी वंश की जगह अपन उसको यहाँ शिरा ले रहे हैं, हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल लाइंस है ना, ये उसका डायमेंशन है। जैसे मान लो कोई प्लॉट 54 हस्त का है, है ना, 9 भाग से विभाजित किया तो एक पद आया 6 हस्त का, तो उसमें जो 6 हस्त का पद है तो उसमें 6 अंगुल का वंश बताया। वंश क्या होते हैं आगे देखेंगे कि यहाँ से भी जो लाइन गई है उत्तर से दक्षिण और पूर्व से पश्चिम, उसको भी वंश कहा है, कई जगह उसको महावंश कहा है। अभी जो इसको अपन वंश कहने वाले हैं वो डायगोनल लाइंस को कहने वाले हैं, वो अभी बताने वाले हैं। अभी जो वंश अपन कहेंगे वो ये जो अपन ने डायगोनल डाले इनको वंश कहेंगे। अब ऐसा अपन क्यों कह रहे हैं? ऐसा अपन इसलिए कह रहे हैं कि श्लोक क्रमांक 32 में इसमें वंश बताए। तो क्या कहा 32 में, 24-25 को फिर से देखेंगे। 32 में कहा कि रोग से वायु तक, शिखी से पितृ तक, अदिति से सुग्रीव तक, जयंत से भृंगराज तक, मुख्य से भृश तक, शोष से वितत तक, ये वंश को डाले तो वंश कौन सी लाइन होगी उसको देखते हैं। ये जो यहाँ लाइंस दिखा दी, कौन सी? रोग से वायु तक, मुख्य से भृश तक, शोष से वितत तक, शिखी से पितृ तक, अदिति से सुग्रीव तक, जयंत से भृंगराज तक। ये जो लाइंस हैं इसको कहा वंश। और इनके जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शंस हैं, जहां ये वंश एक दूसरे को काट रहे हैं, उसको कहा मर्म। ये मर्म अभी यहाँ दिखाने के लिए उसका जो डायमेंशन है थोड़ा सा बड़ा कर दिया। तो कहा ये जो मर्म है, कई कई ग्रंथों में मर्म, महामर्म, अतिमर्म, उपमर्म, उन सबका वर्णन आता है। तो यहाँ उस दृष्टि से ये महामर्म है। तो नौ बाय नौ की ग्रिड में अपन ने इन महामर्म को देखा। अब इनका उपयोग क्या है? तो कहा है कि इसके ऊपर ये जो मर्म है ये एक तरह से वाइटल पॉइंट है, सेंसिटिव पॉइंट है, एनर्जी जनरेटिंग सेंटर्स हैं, इनको दूषित नहीं करना चाहिए। यहाँ जूठे बर्तन नहीं रखना चाहिए, यहाँ नकारात्मक ऊर्जा देने वाले पदार्थ शल्य नहीं होना चाहिए, इन स्थान पर कॉलम नहीं बनाना चाहिए, उसका निषेध है। जब भी आरसीसी का अपन कंस्ट्रक्शन करेंगे या ब्रिक वॉल का कंस्ट्रक्शन करेंगे तो इन पे पिलर कह लो, कॉलम कह लो, उसको नहीं बनवाना चाहिए। ऐसा वर्णन यहाँ vishwakarma prakash ग्रंथ के अध्याय पाँच के श्लोक क्रमांक छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस और तीस में मिलता है। शल्य जो है वो नकारात्मक ऊर्जा देने वाले पदार्थ हैं, जैसे हड्डी है, कोयला है, कपाल है, बाल है, राख है, भूसी है। ये जो पदार्थ हैं इनको शल्य कहा है। वैसे ये सभी जगह दोषकारक हैं, लेकिन विशेष रूप से ये मर्म स्थान पे अत्यंत दोषकारक हैं। तो ये जो शल्य हैं, ये श-, ये जो, ये जो शल्य हैं, ये जो वाइटल पॉइंट्स हैं उस पर बहुत अधिक दोषकारक हैं। शल्य वैसे भूमि पर, भूमि में कहीं भी हो तो दोषकारक है, परंतु शल्य यदि वाइटल पॉइंट्स पर है, मर्म स्थान पर है, तो ये अति दोषकारक है। तो आज हमने शल्य को देखा, मर्म को देखा और कुछ उनके डायमेंशंस को भी समझने का प्रयास किया। अभी इतना ही कह के वाणी को विराम देते हैं। जय गुरुदेव, जय गुरुदेव।